आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस वीडियो में क्वेश्चन देखेंगे जो कि बेस्ड है डायमेंशंस पे। क्वेश्चन में क्या बोला है, the dimensional formula for entropy is, और हमें ऑप्शंस दे रखे हैं ये, ठीक है। तो अब तक तो ये तुम्हें पता ही होगा कि अगर हमें किसी भी चीज़ की, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की अगर डायमेंशन निकालनी होती है तो या तो हमें उसकी यूनिट पता होनी चाहिए या कोई फॉर्मूला पता होनी चाहिए, ठीक है। इन दो में से एक चीज़ पता होगी तभी हम किसी की, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी की डायमेंशन फाइंड कर सकते हैं, समझ गए। तो यहाँ जो देखते हैं entropy क्या होता है, देखो entropy का फॉर्मूला क्या होता है, इसे एस से डिनोट करते हैं, डेल्टा एस से, और होता क्या है, हीट एब्जॉर्ब यानी delta Q divided by temperature, ठीक है। और देखो यहाँ अगर डेल्टा क्यू देखें तो ये क्या है, एक एनर्जी है, है ना। हीट क्या होती है, फॉर्म ऑफ एनर्जी होती है, और टेम्परेचर तो टेम्परेचर ही होता है, ठीक है। अब देखो एनर्जी की इसके लिए हमें डायमेंशन पता होनी चाहिए और टेम्परेचर का डायमेंशन। तो किसी भी टाइप की एनर्जी की, काइनेटिक एनर्जी हो, पोटेंशियल एनर्जी हो, हीट एनर्जी हो, या किसी भी टाइप की एनर्जी हो, एनर्जी की जो डायमेंशन होती है वो क्या होती है, M L square T minus two, ठीक है। इसे हाफ एम वी स्क्वायर से भी मतलब फाइंड कर सकते हो, या एम जी एच से भी फाइंड कर सकते हो, या कोई भी एनर्जी का फॉर्मूला जो भी तुम्हें पता है उससे ये डायमेंशन फाइंड कर सकते हो। तो ये हमारे पास एनर्जी की डायमेंशन है, या फिर ऐसा कह लें कि जो डेल्टा क्यू है उसकी डायमेंशन है। और टेम्परेचर की डायमेंशन क्या होती है, टेम्परेचर की डायमेंशन होती है केल्विन, समझ गए। अब इस फॉर्मूले में अगर हम ये पुट कर दें डायमेंशन फाइंड करने के लिए, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, देखो delta S is equal to यहाँ हो जाएगा M L square T minus two, ठीक है। किसकी जगह, डेल्टा क्यू की जगह हमने ये डायमेंशन पुट कर दी। और टेम्परेचर का डायमेंशन क्या होता है, केल्विन, तो ये हो गया केल्विन। अब इसको क्या करेंगे, अगर ऊपर ले जाएंगे तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं M L square T minus two और केल्विन इनवर्स। तो ये हमारे पास जो है डायमेंशन आ गई किसकी, entropy की। मतलब क्या है, एम में डायमेंशन वन है, लेंथ में डायमेंशन टू है, टेम्परेचर में डायमेंशन माइनस टू है, और सॉरी टेम्परेचर नहीं, यहाँ टाइम है, ये जो टी है ये टाइम है, ध्यान रखना ये टेम्परेचर नहीं है, और ये जो हमारा यहाँ हमने डिनोट किया है ये है हमारा टेम्परेचर, ठीक है, इसे लिख देते हैं वरना कंफ्यूजन होगी। तो ये हमारा टेम्परेचर है। अब देखो टेम्परेचर की डायमेंशन होती है केल्विन, तो केल्विन में जो डायमेंशन आई वो क्या आई, माइनस वन, समझ गए। अगर हम इसमें देखें तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, option third is correct, M L square T minus two kelvin inverse, ठीक है, तो हमारा थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। Thank you guys for watching this video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।